नमस्कार, News 21 देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ अखिल कुमार जांगिड़। राजस्थान के सबसे अग्रणी ईएनटी अस्पतालों में से एक Adinath ENT हॉस्पिटल कान, नाक और गले की समस्याओं के लिए पूर्ण देखभाल प्रदान करता है। साथ ही साथ सिर और गर्दन की सर्जरी की सभी आवश्यक सेवाएं भी उपलब्ध कराता है। आपको बता दें, डॉक्टर लवलीश जैन जयपुर में ईएनटी समस्याओं के लिए सबसे अच्छे डॉक्टर माने जाते हैं। हमारी संवाददाता हर्षदा जोशी ने डॉक्टर लवलीश जैन से खास बातचीत की, आप भी देखिए।
हम मौजूद हैं राजस्थान के सबसे बड़े और साथ ही साथ स्पेशलिस्ट ईएनटी डॉक्टर के साथ डॉक्टर लवनीश जैन जी। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका। अ, Sir, ENT specialist के नाम से आपको भी जाना जाता है, साथ ही साथ जो आदिनाथ हॉस्पिटल है उसको भी जाना जाता है।
Thank you.
क्या कुछ खासियत इस हॉस्पिटल की और साथ ही साथ, अ, किस तरह की सेवाएं आप जो जनता है जो भी यहाँ पर आती हैं अपनी तकलीफ लेके, अ, चाहे वो नाक की तकलीफ हो, कान की तकलीफ हो, उसको लेके आप उनको प्रोवाइड करवाते हैं?
इन ब्रीफ मैं समझाने की कोशिश करता हूँ। Adinath ENT 20 साल पुराना अस्पताल है। अ, यहाँ ईएनटी की सारी सुविधाएं अपन प्रोवाइड करा रहे हैं और जो हमारा पूरे राजस्थान में नाम है वो हमारी कान के ऑपरेशन की कला की वजह से हम जाने जाते हैं। कान की जो ट्रांसकेनाल तकनीक है वो सिर्फ और सिर्फ आदिनाथ ईएनटी में की जाती है और ऑल ओवर इंडिया एंड आसपास बांग्लादेश एंड श्रीलंका से भी पेशेंट्स इस तकनीक का फ़ायदा लेने अपने यहाँ आते हैं। पचास बिस्तर का अस्पताल है, सारी सुविधाएं हैं, Chiranjeevi, Bhamashah, R G H S, C G H S, ताकि मरीजों को रीजनेबल और सुविधाजनक सारी सुविधा मिल जाए।
अ, सर, एक और सवाल रहेगा, जो आपने अभी जिस, जिस टेक्निक की बात करी कि बिना कट लगाए या बिना कोई चीर फाड़ के, क्योंकि अ-, अक्सर लोग जब भी कोई इलाज करवाते हैं तो वो चाहते हैं कि बहुत इजीली उनका इलाज हो जाए, तो ये आपने जो टेक्निक बताई, एक बार इसको आप ज़रा थोड़ा समझाइए, क्या कुछ स्पेशल बनाता है इस टेक्निक में?
एग्जैक्टली, आमतौर पे कान के लिए कान का पर्दे के अंदर सुराख होना एक बहुत कॉमन बीमारी है और उसी से परेशान रहता है मरीज, मगर इलाज नहीं करा पाता क्योंकि मरीज को, हर इंसान को ये डर लगता है कि उसका शरीर को काटा जाएगा, क्योंकि काटने पे दर्द भी होता है और रक्तस्राव यानी खून का बहना भी होता है, फिर टाँके लगते हैं, पट्टी होती है और बहुत सारी परेशानियां होती हैं। उसी का दूसरा बेहतर रास्ता हमने निकाला कि हम कान को चीरे काटे बिना ही कान के पर्दे का प्रत्यारोपण करते हैं। कान का पर्दा लग जाता है, सुनाई नॉर्मल हो जाती है, बीमारी हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती है और मरीज आए जिस दिन आए उसी दिन चला जाता है, कोई पट्टी नहीं, तो वो अपना काम भी कर सकता है, बेड रेस्ट वगैरह कोई ज़रूरत नहीं होती। मरीज इस तकनीक से इतना उत्साहित है कि वो हम्म, लौटते हुए इतना खुश होते हैं कि पता ही नहीं चला जैसे ऑपरेशन भी हुआ है। दूसरा इसका फ़ायदा है कि आर्मी आर्मी के जो यंग स्टूडेंट्स होते हैं वो हर तरह से फिट होने के बावजूद कान के पर्दे में छेद होने पर रिजेक्ट कर दिए जाते हैं और ये कान का पर्दा ठीक करा के भी वो सेलेक्ट नहीं हो पाते क्योंकि चीरा लग जाता है। तो दूर दूर से ऑल ओवर इंडिया वो बिना चीरे वाली तकनीक ढूंढते हुए अपने आते हैं और यहाँ से सफल होके और फिर आर्मी में भर्ती हो जाते
और सर सबसे बड़ा सवाल ये भी रहता है कि अक्सर जो मरीज़ होते हैं तमाम जिनको मतलब ईएनटी से, चाहे वो हम नाक की बात कर लें, कान की बात कर लें और थ्रोट की बात कर लें, इनकी प्रॉब्लम्स अक्सर रहती है। किसी को अगर बोलने की दिक्कत हो तो उसके लिए क्या कुछ सर्विसेज आप प्रोवाइड करते हैं? और साथ ही साथ अगर हम कोविड नाइन्टीन की बात करते हैं तो वो एक मास्टर स्ट्रोक था, इतनी बड़ी महामारी यहाँ पर आई थी, तो उसके बाद से किस किन किन चीज़ों का मरीजों पे देखने को मिला असर, चाहे वो हम थ्रोट की बात कर लें, चाहे हम कानों की बात कर लें, आइज़ की बात कर लें, नोज़ की बात कर लें, उनका किस तरह से असर देखने को मिला और किस तरह के पेशेंट्स आपके पास आते हैं?
हैं। बहुत ही अच्छा सवाल पूछा है आपने। बहुत एक इम्पोर्टेंट चीज़ मैं शेयर करना चाहूँगा आपके माध्यम से। कोविड के दौरान वैसे हिंदुस्तान बहुत फेमस है देसी नुस्खे और काढ़ा वगैरह के, और कोविड मैं मैं भी ये मानता हूँ कि कोविड में एलोपैथी के साथ काढ़ा ने और उसने बहुत फ़ायदा दिया और हम लोग कोविड से जीत पाए, मगर अति सर्वथा वर्जते। उसके बाद हुआ ये कि थोड़ा सा भी गला बिगड़ता है तो आदमी गरारे, काढ़ा और गर्म पानी, और ऑलमोस्ट 50-60% लोगों ने गर्म पानी का सेवन करना शुरू कर दिया। दिन में एक बार इज ओके, मगर लोग छः छः सात सात बार लेते हैं ये सोच के कि गर्म पानी से पेट भी ठीक हो रहा है और गले के कीटाणु भी मर रहे हैं। अति गलत होती है। एक बार पी लो ठीक है, मगर लोग सात सात बार छः छः बार पी रहे हैं तो उससे उनका गला और ज़्यादा खराब हो रहा है। अब वो नॉर्मल पानी भी पीते हैं तो गला पकड़ता है। गर्म पानी की वजह से गले की चमड़ी जो नाजुक होती है, नॉर्मल पानी के तापमान के लिए बनी है, गर्म पानी को नहीं सहन कर पाती। एसिडिटी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, टॉन्सिल के रोग बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं। जो सोचते हैं कि टॉन्सिल ठीक हो रहे हैं बल्कि बिगड़ रहे हैं। और मैं अकेला ही जब ये कह रहा होता हूँ गर्म पानी नहीं पियो तो मरीज को और गले नहीं उतरती ये बात, क्योंकि उन्होंने तो सबसे ये सुना होता है कि गर्म पानी पियो। तो मैं बिल्कुल ये वैज्ञानिक प्रमाणित है, दिन में एक बार गर्म पानी इज ओके, छः छः सात सात बार नहीं पिए, ओवरडू ना करें, ये मैं मैसेज देना चाहूँगा।
यानी यानी कि मतलब सर अगर किसी को थ्रोट में प्रॉब्लम है, गला खराब है, नॉर्मल भी गला खराब हो जाता है, मौसम सीजनल चेंज होता है, सर्दी से बार, बारिश आती है, गर्मी से सर्दी आती है, तो उसमें भी जो थ्रोट में प्रॉब्लम होती है, गला खराब, आवाज़ चले जाना, तो उसमें गर्म पानी हम रेगुलरली या फिर दिन में एक बार काफ़ी है।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली बिल्कुल एग्जैक्टली दिन में एक बार, एक बार इज ओके, मगर वो छः छः बार सात सात बार फायदा नहीं, नुकसान करेगा।
हम्म। ओके। और हम्म।
गला पकड़ता है आमतौर पे बर्फ बाहर की नहीं खानी चाहिए। हम लोग बाहर का नॉन ब्रांडेड पानी नहीं पीते, कभी नहीं पिएंगे, क्योंकि हमें डर है कि नकली पानी हो सकता है, गंदा पानी हो सकता है। बर्फ़ ब्रांडेड नहीं आती है, एक्चुअली बर्फ़ गंदे पानी से बनाई जाती है, उसमें जो कीटाणु है नॉन ब्रांडेड पानी के बने हैं, वो हम बर्फ़ शुद्ध पानी में भी बर्फ़ डाल देंगे, जो कि गलत होती है, गला खराब करती है।
हम्म। हम्म।
मैं ये राय दूंगा, बाजार का बर्फ ना खाएं, बाजार का दही ना खाएं, आपका गला 99% नहीं खराब होगा।
और सर सबसे बड़ा सवाल ये मेरे मन में भी सवाल है कि मेरे साथ बहुत बार ऐसा होता है कि मेरा भी गला बहुत ज़्यादा खराब हो जाता है, मीडिया में भी हूँ तो वैसे भी बहुत ज़्यादा बोलते भी हैं, और लेकिन सबसे बड़ी बात ये रहती है यहाँ पर कि आप अगर ठंडा पानी पी लो, या ये एक मिथ है या फिर सही में ठंडा पानी पीने से गला खराब हो जाता है?
अ, सच भी और गलत भी। ठंडा, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं पीना चाहिए, यानी कि चिल्ड वाटर गले को एक बार पकड़ता है।
हम्म। हम्म।
मैं, मैंने कहा ना, अगर हम नॉर्मल पानी की आदत है तो हमें चिल्ड पानी नुकसान करेगा, गर्म पानी की आदत है तो नॉर्मल पानी भी नुकसान करेगा।
मतलब हमारी आदत पे डिपेंड करेगा।
हमारी आदत पर डिपेंड करता है।
हम्म।
अवॉइड करना चाहिए बर्फीली चीज़, बर्फीला पानी, वो इमीडिएट फ़र्क करती है। दूसरी, जो अधिक बोलने के प्रोफेशन वालों के लिए मैं एक मैसेज देना चाहूँगा, ज़्यादा बोलने में ज़्यादा अंग आपका नेचुरली काम आ रहा है, जो है बोली के तार। बोली के तार नाजुक होते हैं, शाउट करने पे उनमें खून जम जाता है, लगातार बोलने पे उन पे खून जम जाता है। इमीडिएट दो मिनट के रेस्ट से वो खून वापस पिघल जाएगा तो तकलीफ बढ़ेगी नहीं।
हम्म।
मगर अगर आप रेस्ट नहीं करोगे, बोलते जाओगे, तो नेक्स्ट डे फिर से आपने वो कर दिया तो खून जम जाएगा और निश्चित है फिर दस पंद्रह दिन आपके बिगड़ जाएंगे। तो बेस्ट ट्रीटमेंट इज ना गर्म ठंडा ना कुछ, इमीडिएट वॉइस रेस्ट। आप अगर तीन घंटा वॉइस रेस्ट दे दोगे, आपका गला वापस से पहले जैसे नॉर्मल हो जाएगा।
अ, सर ये तो बात थ्रोट की हो गई, गले की आवाज़ को लेके, अ, क्योंकि कानों की दिक्कत भी बहुत ज़्यादा आजकल लोगों को रहती है, और स्पेशली मैं बात करूं खुद की भी, क्योंकि ज़्यादातर हम हेडफोन्स ईयरफोन्स लगा लिया, इतना यूथ है, गाने सुनते सुनते जा रहे हैं, चाहे वो कहीं भी हम जाएं, उससे कितना नुकसान है कान को, और आप क्या सलाह देते हैं?
देखिए, पहले तो एथिकल बात करते हैं।
हम्म।
विज्ञान ये कहता है कि पंद्रह मिनट से ज़्यादा ईयरफोन इज हार्मफुल। पंद्रह मिनट तो संभव ही नहीं है, पंद्रह मिनट पे आदमी आज का यूथ जी ले। अब क्या रास्ता करें, बीच का रास्ता कुछ ना कुछ निकालना पड़ेगा। पंद्रह मिनट पे तो मानोगे नहीं आप लोग। तो राय ये है कि म्यूजिक तो एटलीस्ट ना सुने, बातें कर लें ईयरफोन लगा के वगैरह। म्यूजिक अगर सुन रहे हैं तो उसको कम कर लें। दूसरा, कान के अंदर वाले प्लग ना लगा के कान के बाहर वाला जो हेडफोन होते हैं, जिसको कहें कि ईयरफोन नहीं लगा के हेडफोन लगा लो, वो थोड़ा सा सेफ्टी दे देंगे।
हेडफोन।
और पहला सिग्नल कि आपको वो तकलीफ देने लगे हैं, वो है कि आपको कान में साई साई की आवाज़ आने लगी। ये आपके लिए खतरे का संकेत है। जब भी कान में साई साई की आवाज़ शुरू हो जाए, इमीडिएट सचेत हो जाए कि चलो अभी तक तो बदमाशी लापरवाही कर ली, अब तो रुक जाना चाहिए। नहीं रुके तो वो एक ऐसी बीमारी है जो आपको दिन रात परेशान करेगी और मुश्किल से जाएगी।
अ, सर जो हमारी ये जो तीन ईएनटी की हम बात करते हैं, चाहे हम अ, नाक की बात करें, गले की बात करें, कानों की बात करें, इसमें कोई भी अगर तकलीफ होती है, चाहे आप हो चाहे मैं हूँ, कोई भी, चाहे बच्चा हो, बुजुर्ग हो, चाहे कोई जवान, कोई यूथ हो, इसमें अगर हल्की सी भी कोई तकलीफ होती है तो हमें बहुत ज़्यादा, हम किसी काम में अ, मतलब मन नहीं लगा पाते, हमें दर्द होता है, अगर हमारे आँख में भी इतना सा कुछ कंकड़ चला जाएगा तो हमें बहुत इरिटेशन होगी।
मन नहीं लगता।
तो ये कितने इम्पोर्टेंट पार्ट्स हैं हमारे, क्योंकि हम इनसे सुन सकते हैं, फील कर सकते हैं, आंखों से देख सकते हैं, तो ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि इनका ख्याल रूटीन बेस पे किस तरह रखा जाए, तो उस बारे में भी बताएं।
बेसिकली ये बहुत ही नाजुक इंद्रियां हैं तीनों ही, कान, नाक और गला। इसलिए इनका सावधानी और बचाव रखना बहुत ज़रूरी है। एक्सट्रीम्स ऑफ एवरीथिंग, बहुत ज़्यादा ठंडा, बहुत गर्म, बहुत मसाला, बहुत ज़्यादा चिल्लाना। नॉर्मल बैलेंस रखेंगे आप स्वस्थ रहेंगे, कभी कोई दिक्कत नहीं होगी। और जैसे ही पहला सिग्नल आए, अभी मैंने मेरे अभी तक के वार्तालाप में सारे पहले सिग्नल बता दिए, गले में जैसे ही हल्की सी भी खराश होए बोलना बंद कर दीजिए, आप बच जाओगे। कान में थोड़ी सी भी साई साई की आवाज़ आए, ईयरफोन बंद कर दो, बच जाओगे। मतलब पहले सिग्नल, शरीर आपको एक सिग्नल देगा कि अलार्मिंग साइन है, अब रुक जाओ, वहां आप रुक जाएंगे तो तकलीफ आगे नहीं बढ़ेगी, नहीं तो फिर डॉक्टर के चक्कर काटना पड़ेगा।
हम्म। सर जो अलार्मिंग साइन की आपने बात करी, अ, कान का और थ्रोट का, नाक में भी ऐसी बहुत तरह की समस्याएं हैं जो होती है जनता को, आपके पास किस तरह के पेशेंट्स आते हैं वो भी आपसे जानना चाहेंगे।
नाक में एक बहुत इंपॉर्टेंट टिप देना चाहूँगा। रूटीन जुकाम वगैरह चलो वो तो हमारा शरीर बना है, 80% लोग परेशान होते हैं छींके आना, और वो भी बहुत बहुत 15 20 30 एक साथ छींके आने लगती हैं और पूरा दिन उनका खराब होता है, और छींके सुबह से शुरू हो जाएंगी तो देर रात तक परेशान करेगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
और उससे बचने का एक रामबाण तरीका है, सुबह जब आंख खुलती है, आंख खुलती है हमारा पहला काम होता है फटाफट जल्दी ऑफिस जाना है, तैयार होना है, भागे बाथरूम में भागे, वो नहीं करें। आंख खुले 5 मिनट आप बिस्तर पे रहें, कोई भी आपका भक्ति का पाठ करें। शरीर सुबह सुबह टेम्परेचर नॉर्मल होने में 5 मिनट का वक्त लेता है। फिर नीचे नंगे पैर नहीं उतरें, सीधे चप्पल में पैर डालें ताकि ठंडी चीज से टच में नहीं आएंगे। सीधे चेहरे पे पानी, ठंडा पानी ना डालें। आप ये चीज जो सुबह सुबह करते हो ठंडी वाली, वो अगर 15 मिनट डिले कर दी, गारंटी है आपको छींके नहीं आएंगी।
और अ, शायद अगर मैं गलत नहीं हूँ तो साइनस जो होता है, यही नाक की छींक वगैरह आना और ये।
हम्म। जी, साइनस, नाक की छींक वगैरह, ये जो मैंने बताया ये वार्निंग सिग्नल वाली चीजें।
हम्म।
ये अगर आप नहीं कर पाए, छींकें आ रही हैं, पानी आ रहा है, साइन जुकाम हो रहा है बार बार, और 10-15 दिन हो गया और महीने 3 महीने में कम से कम 5 बार हो गया, that means अब आपको साइनस हो गया। साइनस होने के बाद अब बाकी पद्धतियां काम नहीं करेगी, फिर वो डॉक्टर का ट्रीटमेंट, एलोपैथिक मेडिसिन, और अगर ज़्यादा बिगड़ गया है तो शायद सर्जरी की आवश्यकता पड़े, पर नॉर्मल तरह से नहीं जाएगा और फिर उसको टालना भी नहीं चाहिए।
मैं समझा दूँ, अगर जुकाम वगैरह महीने में एक बार हो रहा है और चार पाँच दिन आपकी खराब करता है, जो लगातार पिछले छः महीने में तीन बार मिनिमम हो गया, इसका मतलब अब आपको उसका ध्यान देना चाहिए, नहीं तो साइनस बिगड़ गया है, बढ़ जाएगा तो कई और कॉम्प्लिकेशंस हो जाएंगी, जो ठीक बात नहीं
अ, सर कान को लेके एक, एक और सवाल था कि जो क्लीनिनेस होती है वो अक्सर लोग हम देखते हैं कि कुछ भी कोई ईयरबड हुआ, ईयरबड का क्या इस्तेमाल करना चाहिए?
है। Exactly, very good that you talked about it. Actually earbud बिल्कुल इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, मगर जैसे ही हम कहते हैं तो लोग पूछते हैं फिर बने क्यों हैं?
बने क्यों? एग्जैक्टली मेरे मन में भी ये क्वेश्चन था कि ये बने ही क्यों है?
जब बने हैं ईयरबड तो इस्तेमाल तो आते होंगे। एक्चुअली ईयरबड आज तक कभी थे ही नहीं। जब से ये बहुत सस्ते बनने लगे, मॉल के काउंटर, कैश काउंटर के पास में दिखते हैं, वो बीस रुपए में पचास मिलते हैं, हमें सस्ते दिखते हैं और हम ले रहे हैं, और जो जो उसको यूज़ करते हैं वो परेशान ही होते हैं। Don't use earbuds at all. Doctors खुद तो कभी यूज़ नहीं करते हैं, जो लोग यूज़ करते हैं वो परेशान होके आते हैं। ईयरबड से बाल तोड़ हो जाता है, ज़्यादा अंदर चले जाने पर पर्दा फट जाता है। ईयरबड अगर साफ नहीं है तो इन्फेक्शन फंगस फैला देगा। ईयरबड किसी काम का नहीं है। अब ईयरबड है तो फिर हम सोचते हैं ये शायद सफाई के लिए होगा, तो हम सफाई करने लग जाते हैं।
हम्म।
अति सर्वथा वर्जयते, ज़्यादा सफाई की जरूरत ही नहीं कान को। ज़्यादा सफाई के चक्कर में आप या तो बाल तोड़ देंगे कान के, या फिर कान के पर्दे को फाड़ लेंगे।
हम्म।
ईयरबड अगर घर में है उसको इमीडिएटली फेंक दें, ना वो सफाई के काम का है, ना दवाई लगाने के काम का है, ना किसी काम का है।
और सर तो अगर जैसे ईयरबड हम इस्तेमाल में ना लें तो अक्सर मैंने तो ये भी अ, लोग देखे हैं कि कोई पॉइंटेड चीज़ हो उससे हम कान की सफाई करने लग जाते हैं, तो ये तो बहुत हार्मफुल हो सकता है। तो क्लीनिनेस को लेकर किस तरह हम ध्यान रखें, क्योंकि उससे कई बार ऐसा होता है कि पस भी पड़ जाता है कान में और उससे काफ़ी तकलीफ होती है।
बिल्कुल, जब से सफाई ज़्यादा रखें, सोच सुनने लगे हैं तो हम हर रंग की सफाई रखने लगे हैं। मगर एक मैसेज है, रोज़ नहाएं, रोज़ सफाई करें, सब कुछ, आँख भी, नाक भी, शरीर की बगल वगैरह सब। कान को अंदर से साफ करने की आवश्यकता नहीं है। कान के अंदर की सफाई शरीर स्वतः कर लेता है। उसको अगर आप छेड़ेंगे तो बाहर की गंदगी को आप अंदर ही डालेंगे। अंदर से सफाई करना बिना देखे इंसान के खुद के बस का नहीं है। एक ईएनटी डॉक्टर भी खुद के कान को अंदर से साफ कर ही नहीं सकता, क्योंकि उसको अंदर दिख नहीं रहा है, वो कितना अंदर जा रहा है उसको पता ही नहीं।
हम्म।
तो हम सलाह देते हैं साफ ना करें। ईएनटी डॉक्टर के कान को कभी सफाई की जरूरत भी पड़ेगी, वो खुद नहीं करेगा, वो दूसरे से ही कराएगा। तो कान को आप ना छेड़ें, उसके साथ कुछ छेड़ेंगे तो आपको परेशानी ही होने वाली।
सर ये तो ईएनटी की चीज़ों को लेकर स्पेशलिटीज़ की बात हो गई, किस तरह से और जनता को, मरीजों को सावधानियां बरतनी चाहिए। एज अ, क्योंकि आपको भी इतना टाइम हो गया इस फील्ड में ईएनटी एज अ स्पेशलिस्ट, आपकी अ, कोई भी करियर की, जो आपने करियर की शुरुआत की थी उसके बारे में कोई अ, आप मोमेंट शेयर करना चाहते हो, और साथ ही साथ ये भी बता सकते हैं कि कोई ऐसा स्पेशल केस आया हो, अ, चाहे वो बच्चे का हो चाहे वो किसी बुजुर्ग का हो, उस बारे में आप शेयर कर सकते हैं।
ऑब्वियसली
किस तरह जर्नी रही उस बारे में थोड़ा सा।
20 साल हो गए तो और जयपुर में एस्टेब्लिश होने के लिए आपको डिफ़िकल्ट और बड़े काम करने ही पड़ेंगे, नहीं तो इजीली कोई कोई क्यों एक नए और जूनियर डॉक्टर को अपने शरीर को सौंपेगा। स्टार्टिंग बहुत स्ट्रगल की रही। हर डॉक्टर की वही कहानी होती है जो शायद मेरी भी यही रही होगी कि शुरू में बहुत डिफ़िकल्ट केसेस और करेजियस केसेस किए और ध्यान ये रखा कि जो काम करें रिजल्ट सौ परसेंट दे, निन्यानवे पर संतुष्ट होने की नहीं होने की कैपेसिटी ने शायद हमें इस लेवल तक पहुंचा है जहां आज हम
अ, सर आजकल अ, बहुत लोग हैं जो एमबीबीएस करते हैं, बहुत यूथ है जो डॉक्टर बनना चाहता है, कोई ईएनटी स्पेशल, अ, स्पेशल और सर्जन भी बनना चाहता है, उनके लिए क्या कुछ मैसेज है कि क्या सीखना चाहिए उनको? आपको इतना लंबा समय हो गया इस फील्ड में।
हैं। अगेन जो इन शॉर्ट मैं यही कहना चाहूँगा, नेवर सेटिस्फाई फॉर 99%, क्योंकि आज का ज़माना तो बिल्कुल ये हो गया है कि अगर 100% से थोड़ा सा भी कम करेंगे तो सोशल मीडिया पे तैयार बैठे हैं लोग बाग, और अगर आपको डॉक्टर बनना है, नाम कमाना है, तो you have to give your 100% results. Results के ऊपर आपको परफेक्शनिस्ट होना पड़ेगा, then sky is the limit.
Thank you so much sir हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो हमारे साथ डॉक्टर लवलीश जैन जी थे और उन्होंने पूरी अपनी जानकारी साझा की, अपनी जर्नी को भी बताया कि किस तरह से एज अ ईएनटी स्पेशलिस्ट वो जो तमाम पेशेंट्स उनके हॉस्पिटल में आते हैं उनसे किस तरह डील करते हैं, और तमाम जानकारियाँ जो बहुत इंपॉर्टेंट जानकारियाँ आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है वो आज हमें सर ने दी।